स्वागत है स्टूडेंट्स। यहाँ पे क्वेश्चन है that in between two point charges a conducting spherical shell having charge capital Q is placed. मतलब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक चार्ज है Q1, यहाँ पर एक चार्ज है Q1, ठीक है, और इसके बीच में एक conducting spherical shell जो है आ, लगा दिया गया है, ठीक है। Now assuming all charges to be positive, mark out the correct statement. पहला statement बोल रहे हैं charge on outer surface of shell is uniformly distributed. Second बोल रहे हैं charge on outer surface of shell is non uniformly distributed. और थर्ड बोल रहे हैं the information is insufficient, information जो है वो सफिशिएंट नहीं है, ठीक है। और फोर्थ बोल रहा है नन ऑफ दिस। देखिए मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि जब भी आपके पास कोई conducting spherical shell रहेगा तो उसके इनसाइड पॉइंट पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा बाकी बाहर के जितने भी चार्जेस हैं उसकी वजह से जीरो होना चाहिए, ठीक है। फिर से एक बार रिपीट करते हैं कि जब भी आपके पास कोई conducting spherical shell रहेगा उसके इनसाइड पॉइंट पे अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड देखना है due to all the charges outside तो वो जीरो होगा, ठीक है। इसी को लेकर के हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। देखिए सिंपल सी बात है दैट यहाँ पर जो पॉइंट है हमारा, मान लीजिए कि यहाँ पर एक पॉइंट है P, ठीक है। ये जो पॉइंट है इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड कौन-कौन डेवलप कर सकता है। इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप कर सकता है Q1, और कौन डेवलप कर सकता है, एक और Q1। ये दोनों मिल करके इस पॉइंट P पर इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप कर सकते हैं। तो पॉइंट P पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो हो जाएगा, एक तो हो जाएगा E1 के चलते, फिर दूसरा भी E1 ही है, और तीसरा जो सरफेस चार्ज होगा उस conducting spherical shell के सरफेस पे भी तो कुछ चार्ज होगा, वो भी कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड वहाँ डेवलप करेगा, और इन तीनों का सम क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, ठीक। चलिए देखिए डायरेक्शन जो आप लेंगे E1 जो इसके चलते इधर होगा डायरेक्शन E1, एक और जो दूसरा वाला चार्ज है उसके चलते इलेक्ट्रिक फील्ड दूर जाता हुआ positive चार्जेस हैं तो E1 ऐसे। अब सिंपली आप जानते हैं दैट हम इनकी कंपोनेंट्स यहाँ पे ब्रेक कर सकते हैं। कैसे कंपोनेंट्स ब्रेक कर सकते हैं, तो एक कंपोनेंट आपका आ जाएगा अलोंग हॉरिजॉन्टल दोनों के लिए, और इन दोनों के लिए एक कंपोनेंट आ जाएगा अलोंग वर्टिकल, ठीक है। तो देखिए जो हॉरिजॉन्टल वाले कंपोनेंट्स हैं वो तो आपस में इक्वल एंड ऑपोजिट होकर के कैंसिल हो जाएंगे, लेकिन जो वर्टिकल वाले होंगे एक हो जाएगा E1, मान लीजिए कि ये थीटा है और ये थीटा है, ठीक है, तो ये हो जाएगा E1 sine theta और उधर से भी आएगा E1 sine theta.
तो ये जो E one sine theta, E one sine theta ये ऐड हो जाएंगे, मतलब ई वन के जो वैल्यूज़ हैं उसमें से हॉरिजॉन्टल वाला कट जाएगा और केवल वर्टिकल वाला ऐड हो जाएगा, और ये दोनों मिल करके हो जाएंगे two E one sine theta plus E S. अब देखिए कि ये वैल्यू है पॉजिटिव, इसमें कोई भी जीरो होने के चांसेस है नहीं। यहाँ पे, यहाँ पे जीरो होने के कोई भी चांसेस क्या है, नहीं है। तो अगर यहाँ पर जीरो होने के चांसेस नहीं है, दैट मीन्स कि जो सरफेस वाली जो चार्ज है उसकी वजह से जो पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो जीरो कैसे होगा, नहीं होगा। क्यों, क्यों नहीं होगा? क्योंकि अगर ये जीरो हो जाता है तो इसको जीरो कैसे करेंगे हम लोग फिर, ये तो हमें पता चल गया कि ये जीरो नहीं होगा किसी भी कीमत पे, यहाँ देख लिया हमने। दैट मीन्स कि इसको भी जीरो नहीं होना चाहिए, अदरवाइज टोटल सम जीरो कैसे करोगे। सपोज करिए एक फाइव है उसके साथ एक्स है, तो अगर एक्स जीरो हो जाएगा तो फाइव प्लस एक्स आप जीरो कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते हो। लेकिन अगर एक्स की वैल्यू जीरो नहीं है, एक्स की वैल्यू माइनस फाइव, तो यहाँ पे चांसेस है ना जीरो होने के। तो ये ई एस की value not equal to zero होगी, इतनी तो हमें समझ में आ गई। मतलब सरफेस वाली जो चार्ज है उसकी वजह से पॉइंट पी पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो जीरो नहीं होगा, और ऐसा तभी होगा जब उस सरफेस पे चार्ज नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे। अगर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे तो सा-, सब तरफ से बराबर चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड होने की वजह से पॉइंट पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगा जीरो। लेकिन अगर चार्ज नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूटेड है, जैसे कि ये स्फीयर है और मान लीजिए कि चार्जेस यहाँ पे सारे जो है यहाँ पे डिपॉजिट हो गए हैं, ठीक है, और हमारा net electric field two E one इधर आया था और उसकी वजह से ये जो ऊपर जो सरफेस पे चार्ज हमारे डिस्ट्रीब्यूट हो गए हैं उसके ऑपोजिट में ई एस आ गया, तो ये दोनों इक्वल ऑपोजिट होकर के कैंसिल होकर जीरो होने के चांसेस बन जाते हैं। तो इस वजह से जो चार्ज होगा outer shell of the surface वो नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। इसका ऑप्शन जो होगा बी होगा। I hope that this clear your doubt. Thank you very much for watching.